पाँचवें अध्याय का सातवां श्लोक। जिसकी इंद्रियां अपने वश में है, जिसका अंतःकरण निर्मल है, जिसका शरीर अपने वश में है और संपूर्ण प्राणियों की आत्मा ही जिसकी आत्मा है, ऐसा कर्म योगी कर्म करते हुए भी लिप्त नहीं होता। अब भगवान कह रहे हैं कि जिसकी इंद्रियां अपने वश में है, तो इंद्रियां जो है उसकी वश में है। इंद्रियां क्या हुई हमारी? आँख, नाक, कान, मुख, हाथ, पैर, तो उसकी सब कंट्रोल में है। देखना है तो देखना है, नहीं देखना तो नहीं देखना, बोलना है तो बोलना है। हमें जवान पे बिल्कुल कंट्रोल नहीं होता, ना खाने पे ना बोलने पे। कितना ये दो जवान जो है, दो इंच की जवान, ये कितना तंग करती है। नहीं चाहते फिर भी बोल जाती है, रिएक्ट कर जाती है। नहीं चाहते कि नहीं खाना है फिर भी खा लेते हैं। तो अधिक खाना, अधिक बोलना और अधिक देखना, देखने की भी कितनी आसक्ति होती है। व्हाट्सएप पे देखने लगे, यूट्यूब देखने लगे तो देखते ही रहेंगे, Facebook. पहली चीज़ क्या बता रहे हैं श्लोक में, जिसकी इंद्रियां अपने वश में है। और फिर बता रहे हैं जिसका अंतःकरण निर्मल है, उसका अंतःकरण बिल्कुल निर्मल है। अब हम थोड़ा सा कर्मयोग के बारे में समझें कि आपने देखा होगा कि सूर्य जो है वो कितना तपता है, जलता है, त्याग करता है, तो हमें रोशनी देता है, हमें लाइट एंड हीट देता है। और उसी से, सूर्य से ही बादल बनते हैं, सूर्य की गर्मी से, और वो बरसते हैं, वो भी अपने पास कुछ नहीं रखते, वो भी त्याग करते हैं, है ना। बादल भी त्याग करते हैं। फिर जब बादल वर्षा करते हैं तो धरती जो है वो इसको, पानी को एब्जॉर्ब कर लेती है, वो भी अपने पास कुछ नहीं रखती, वो पेड़ों को दे देती है। पेड़ जो है वो फल फूल सब्जियां अनाज देते हैं, वो भी अपने पास कुछ नहीं रखते, वो भी मनुष्य को दे देते हैं। पर क्या मनुष्य पूरी प्रकृति को देता है? तो मनुष्य का ही एक ऐसा स्वभाव है कि वो सब कुछ भोग और संग्रह में लगा रहता है, वो अपने पास रख लेता है, वो नहीं देता। तो यज्ञ क्या है? गुरु कहते हैं देना रूप क्रिया ही यज्ञ है। तो पूरी प्रकृति में यज्ञ हो रहा है। जैसे होता है सूर्य अपनी हीट और दे रहा है, जल रहा है, वर्षा दे रही है, धरती को दे रही है, धरती पेड़ों को दे रही है, पेड़ फूल अनाज सब दे रहे हैं, उससे मनुष्य का पेट भरता है। पर मनुष्य।
रख लेता है, भोग संग्रह करना चाहता है। तो जब तक जैसे पूरी प्रकृति दे रही है तो मनुष्य का ये पांच तत्व का शरीर भी प्रकृति है। तो जब तक ये देगा नहीं तब तक ये दुखी रहेगा, परेशान रहेगा। सुखी सुख है सुख देने में और दुखी दुख है सुख लेने में। देने में ही लेना समाया पड़ा है, देने में ही लेना समाया पाया। जो जोड़ गए वो छोड़ गए और जो दे गए वो ले गए। तो जो जोड़ जाता है वो तो छोड़ ही जाता है और जो दे जाता है वो ले जाता है। तो ये प्रकृति जो है पूरी हमें त्याग करना सिखा रही है, देना सिखा रही है। अम्मा जी कहते थे जो केवल अपने लिए जीता है और खाता है वह चोर है। अब कर्म योग क्या है? निष्काम भाव से कर्म करना ही कर्म योग है। उसमें चार बातें हैं। पहली है कि उसमें कर्तापने का अहंकार ना हो, मैं करता हूँ ये भावना ना हो। दूसरी बात यह है कि फल की इच्छा ना हो, कर्म तो कर दिया, अब भले ही लोग जो भी उसका फल मिले उसको भगवान के समर्पित कर दीजिए। कैसा हुआ सत्संग आज, कैसी बनी है सब्जी, बिजनेस में कितना प्रॉफिट हुआ, आज काम कैसा हुआ, सब छोड़ दीजिए भगवान, क्योंकि अब आपके हाथ में नहीं है। जब तक हम कर्म कर रहे थे तब तक हमारे हाथ में था, अब जब हम नहीं कर रहे तो हमारे हाथ में नहीं है। अब हम समर्पित कर दें भगवान के। कर्ता पने का अहंकार नहीं है, डूअरशिप नहीं है, मैं करता हूँ ये भावना नहीं है। कौन कराता है? भगवान कराते हैं। भगवान की कृपा से होता है, भगवान की शक्ति से होता है। जैसे हमारा पंखा चलता है, लाइट चलती है, तो बिजली आती है तो चलती है, नहीं आज बिजली नहीं आएगी तो चलेगी नहीं। ऐसे ही इस हमारी बिजली कौन है, शक्ति कौन है हमारी, हमारी इलेक्ट्रिसिटी कौन है, हमारी एनर्जी कौन है? भगवान। उनसे करंट आएगी, उनसे एनर्जी आएगी, उनसे कॉन्शियसनेस है तो आदमी जिंदा है, नहीं तो मिट्टी है। तो हम काहे कि मैं मैं करते हैं, मैं मैं ना कर बावरे, खाली दोनों हाथ। कुछ ना साथ लाया था ना ले जाएगा, सब कुछ यहीं से मिला। तो कर्तापने का अहंकार ना हो, फल की इच्छा ना हो, और निष्काम भाव से यानी निस्वार्थ भाव से कर्म कर। मुझे कुछ नहीं चाहिए। देखिए प्रकृति जैसे को, कोई भी कुछ नहीं रखता है अपने पास, ऐसे ही हमें भी अपने लिए कुछ नहीं करना, तो तो हमें संसार सागर से मुक्त हो जाएंगे।
और अगर हम अपने लिए अपने लिए करेंगे, मुझे सुख मिले, मुझे आराम मिले, मैं, लोग क्या करते हैं, फ्लैट पे फ्लैट बनाते जाते हैं, बिल्डिंग पे बिल्डिंग बनाते जाते हैं, तो वो ये ना मच वांट्स मोर, तो देने की भावना नहीं है, हम और पैसे वाले बन जाएं, हम और बड़े आदमी बन जाएं, और एक हवस सी हो जाती है। तो गुरु कह रहे हैं निष्काम भाव और निस्वार्थ भाव से कर्म करना, समझ के करना कि कितना मेरे लिए ठीक है, कितना मैं कर सकता हूँ और कितना मुझे करना चाहिए। तो मनुष्य जो है वो करता ही जाता है, करता ही जाता है, करता ही जाता है, और फिर फंस जाता है और फिर रोता है और फिर मर जाता है। चौथी बात बताए, आसक्ति रहित। उसको किसी भी कर्म में, अब क्या आसक्ति तो है, बिल्डिंग बना रहे हैं तो आसक्ति हो गई, बिल्डिंग पे बिल्डिंग बनाए जा रहे हैं, लोन पे लोन लिए जा रहे हैं, करोड़ों रुपए का लोन ले लेते हैं, फिर उसका इंटरेस्ट कितना, कैसे चुकाएंगे। तो ये सारी चीज़ें कर्मयोगी जो होता है वो बहुत समझदार होता है, वो भगवान के लिए कर्म करता है और हर चीज़ विचार करके करता है, और क्योंकि वो भगवान के समर्पित है, उसे अपने लिए कुछ नहीं चाहिए, तो उस, उसमें ये चारों बातें होती हैं। कर्ता पने का अहंकार नहीं होता, फल की इच्छा नहीं होती, निष्काम निस्वार्थ भाव से कर्म करता है और आसक्ति नहीं होती, तभी कर्म योग का आचरण हो सकता है। अब देखिए, हम सबको एक एक कर्म का दायरा मिला हुआ है। जैसे गृहिणी को घर मिला है, ऑफिस में काम करते हैं उन्हें ऑफिस मिला है, हमें सत्संग की सेवा मिली है, जो बिजनेस कर रहे हैं उन्हें बिजनेस का काम मिला है, हर एक किसी को अपनी अपनी सेवा मिली है। तो अपनी डॉक्टर को डॉक्टर का काम मिला है, इंजीनियर को इंजीनियर का काम मिला है, ऐसे हर एक को अपनी अपनी सेवा मिली है। तो जो हमें सेवा मिली है, अगर ऑफिस में मानिए एक व्यक्ति भी अपना काम ठीक से नहीं करता, दो तीन नहीं करते मानिए, तो पूरा ऑफिस डिस्टर्ब होता है। ऐसे घर में चार पांच प्राणी हैं, अब वो नहीं है, एक भी अपना काम ठीक से नहीं करता तो पूरा घर डिस्टर्ब होता है। तो ये पूरी कर्म योग की साइकिल है। तो कर्म योग की साइकिल में क्या है, हर व्यक्ति को अपना कर्म ईमानदारी से, सच्चाई से और मेहनत से, बिना कामना के, बिना कर्तापने के अहंकार के, फल की इच्छा के करना है। तो वो पूरी प्रकृति की साइकिल जो है वो ठीक प्रकार से चली, और वो फल की इच्छा करेगा, कामना करेगा, काम नहीं करेगा, आलसी बनेगा, तो प्रकृति की साइकिल ठीक नहीं चलेगी। गुरु कहते हैं अपने लिए तो सभी जीते हैं, ए दिल तू जी ज़माने के लिए, है ना। हमें किसके लिए जीना है? सबके लिए। भगवान ने गीता में जगह जगह कहा सर्वभूत हिते रता, जो सबके हित के लिए जीता है वही आ, असली में जीता है।
डरते रहो ये ज़िंदगी बेकार ना हो जाए, सपने में भी किसी जीव का अपकार ना हो जाए। अब गुरु कहते हैं कि भाई हम भगवान से प्रार्थना करें कि मेरा जीवन सबके हित के लिए हो, मेरा जीवन लेने के लिए नहीं देने के लिए हो। गुरु जी कहते हैं ना, सबके दिलों को छुओ। कभी कभी जाया करो गरीबों की बस्तियों में, नहीं और कुछ नहीं तो शुक्राना मानना ही सीख जाया करो, कभी तो जाया करें। तो गुरु जी जो हैं वो हमें बताते हैं कि अगर मन में आया कि हमें देना है तो पैर से ही दान कर दो, नहीं तो क्या होगा, हाथ में आते ही मन बदल जाएगा। बोले बड़ी बड़ी चीज़ें नहीं दे सकते, छोटी चीज़ों से शुरू करो, एक टॉफ़ी दे दो, एक केला ही दे दो, फिर आपका बड़ी बड़ी चीज़ भी आप दे पाएंगे। किसी दुखी को देखिए, किसी परेशान को देखिए, किसी गरीब को देखिए, किसी दुखी को देखिए। मम्मा जी ने सिखाया था कि कोई भी झाड़ू ले, झाड़ू वाला मिले जो झाड़ू लगा रहा है म्यूनिसिपैलिटी की तरफ से, तो या बहुत लोग झाड़ू लगा रहे होते हैं सुबह के टाइम पे, तो उन्हें पचास रुपये दे दो, पचास नहीं दे सकते बीस दे दो, तो कुछ उनकी सेवा कर दो, उन्हें खुशी आती है। हमारे यहाँ जितने भी कर्मचारी आते हैं, झाड़ू लगाने वाले, सफाई करने वाले, कोरियर देने वाले, सबको वो पिलाया जाता है फ्रूटी, तो सब लोग खुश हो जाते हैं, अच्छा लगता है उनको, एनर्जी भी आ जाती है। तो ये क्या है, एक प्रेम का भाव है, एक सेवा भाव है। अब गुरु कहते हैं कि भाई हम, हम क्यों करें, क्या करने की ज़रूरत है। तो कहा कि जैसे हमारे घर में एक माता होती है तो सबके लिए करती है, सबके लिए, सबके लिए पकाती है, तो सबको खिलाती है, और फिर उसके लिए बचे ना बचे सबको खा के संतुष्ट, सबको खिला के संतुष्ट हो जाता भाई सबको खिला दिया, उसको खुशी आती है। तो ऐसे ही ये पूरा जगत जो है वो वा, वासुदेव कुटुंबकम है। तो ये पूरा संसार जो है भगवान की फैमिली है, एक फैमिली है, where there is only one consciousness, one universe, one world. तो उसमें सब एक ही आत्मा है, अलग अलग नहीं है, हम एक ही हैं। जैसे घर में हम, हम समझ, माँ समझती ना मेरे बच्चे, ऐसे ही गुरुजी समझते हैं कि हम सब एक हैं।
तो जैसे माँ माँ होती है, माता पिता होते हैं, अपने बच्चों के लिए करते हैं, ऐसी गुरुजी समझते हैं सब मेरे बच्चे हैं तो सबके लिए करो, सबके लिए जियो। तो ये हो गई आपकी यज्ञार्थ सेवा। फिर बता, फिर फिर बताया इन्होंने कि शुद्ध आत्मा कौन है। जैसे उसका अंतःकरण शुद्ध होता है, जिसके मन में पदार्थों का महत्व नहीं है। जैसे हमारे मन में कितना महत्व होता है पैसे का, कपड़ों का, जेवर का, चीज़ों का, घर का, परिवार का, कितना महत्व होता है। तो कह रहे हैं उसके मन में महत्व नहीं होता, और वो, और जब तक पदार्थों का महत्व है वो निष्काम निष्काम नहीं हो सकता। जैसे बताया कि सब सब उसकी आत्मा है, तो जैसे हमने अपना मुंह धोया तो हम क्या कहेंगे कि मैं किसी को बताएंगे मैंने अपना मुंह धोया? बताएंगे? हमने खुद खाना खाया तो किसी को बताएंगे मैंने खाना खाया? हम अप, अपने शरीर के लिए कितने काम करते हैं, किसी को बताते हैं? और किसी दूसरे के लिए करते हैं तो वो भी तो मेरा ही, मेरी आत्मा है। तो जैसे ये शरीर है ऐसे ही सब शरीर है। तो उसकी ये फीलिंग होती है ये संसार जो है मेरा मेरा ही विराट रूप है या भगवान का ही विराट रूप है। और एक हाथ से दें तो दूसरे हाथ को पता भी ना चले। भोग और संग्रह जो हैं वो बाधक हैं परमात्मा प्राप्ति में। भोग और संग्रह। अब भोग क्या है? मैं अच्छे से रहूं, अच्छे से खाऊं पीऊं, तो एक टाइम भी सादा खाना क्यों मिल जाता है, खाली लौकी रोटी। कहते हैं और आज कुछ नहीं बना, कब से तो ये खा रहे हैं, कभी तो कुछ बना दिया करो। तो भोग, हर चीज़ का भोग है, खाने का, पहनने का, हर चीज़ का भोग है, देखने का, बोलने का। और संग्रह, हमारे पास बहुत कपड़े हैं फिर भी और चाहिए, अलमारियाँ भरी पड़ी हैं, फ्रिज भरे पड़े हैं, हर चीज़ भरी पड़ी है, फिर भी हम कहते हैं कम है, क्या पहने। तो नया आएगा बस वही चार कपड़े दिखेंगे कि यही पहनने के, और कोई कुछ है ही नहीं। क्यों? क्योंकि वो इतनी बार पहन लिया, सबने देख लिया। तो कितना हमारे अंदर भोग और संग्रह की प्रवृत्ति है। गुरु ने कहा buy one give one, when in doubt throw it out. एक खरीदो एक दे दो, लगे कि रख लें या दे दें तो दे दो, सोचो मत ये तो बड़ी अच्छी लग रही है, ये तो पहनोगे तो हो नहीं, अच्छी लग रही है क्या करोगे, दे दो।
दूसरा पहनेगा तो खुश होना कि इस रूप में मैंने ही पहना। कह रहे हैं जब दूसरों को देकर जो खुश होता है, दूसरों को जैसे हमने माने सूट कर, जब जाड़े आ रहे हैं तो गर्म सूट सबको दिए, दिवाली पर या आ, किसी ओकेजन पे, दिवाली पे, होली पे देते ही हैं। तो अब वो पहना उन्होंने बहुत अच्छा लग रहा है, तो हमें खुश होना चाहिए। तो जब हम दूसरों को देकर खुश होते हैं तो खुद भोगने की इच्छा खत्म हो जाती है। जब हम दूसरों को देके खुश हो, जैसे देखिए ऐसे है कि माँ ने सब पूरे परिवार को पहनाया है ना, अब शादी है, जैसे एक शादी में माँ ने सबके लिए तो कपड़े बनवा दिए, पर अपने लिए कहा कि एक ही साड़ी बहुत है, मुझे और नहीं चाहिए, पुरानी पहन लूँगी। तो सबको पहना के खुश हो गई ना, तो उसको अपने पहनने की इच्छा खत्म हो गई। सबको खिला के खुश हो गई, तो उसको अपने अपने खाने की, अपने पहनने की इच्छा कम हो गई। तो कह रहे हैं ऐसे ही जब हम सबको खिलाकर खुश होते हैं तो हमें अपने भोग की इच्छा कम हो जाती है, अपने पहनने की इच्छा कम हो जाती है। और जब हम दूसरों को दे के खुश होते हैं तो हमें संग्रह करने की इच्छा कम हो जाती है। सुखी को देखकर प्रसन्न होने से भोग करने की इच्छा मिट जाती है, क्योंकि भोगने में जब सुख मिलता है वह सुख हमें दूसरों को सुखी देखकर विशेषता से मिल जाएगा तो हमें भोग भोगने की आवश्यकता नहीं रहे। जब हम दूसरों को खिलाते हैं, पिलाते हैं, पहनाते हैं तो हमारी अपनी भोगने की इच्छा खत्म हो जाती है। और दूसरों को दुखी देखकर होने से संग्रह की इच्छा मिट जाती है, क्योंकि अपना दुख मिटाने के लिए जिन जिन वस्तुओं का हमने संग्रह करते हैं, व्यय करते हैं, वे स्वतः दूसरों का दुख दूर करने में लग जाएंगे। जैसे हम लोग बस्ती में जाते हैं तो उनके यहाँ क्या होता है, ज़्यादा कुछ नहीं होता उनके पास, ज़्यादा कुछ होता ही नहीं है उनके पास, उनके घरों में। तो हमको लगता है हमारे पास तो कितना है। तो अगर हम बार बार उनके पास सेवा के लिए जाएंगे तो हमें अपना संग्रह करने की इच्छा कम हो जाएगी। हम एक बार चले गए, दो बार चले गए, तो वो इच्छा बनी रहती है। पर जब आप बार बार जाएंगे, देखेंगे उनके पास कितनी गरीबी है, कितना कम है, तो हमको लगेगा हम भी दें, हम इतना इकट्ठा करके क्या करेंगे। तो अपने दूसरों को दुखी देखकर अपने संग्रह करने की इच्छा कम हो जाती। तो फिर दूसरों का दुख दूर करने में हमारे पास जो वस्तुएं हैं वो लग जाएंगी, चाहे पैसा है, चाहे कपड़े हैं, चाहे खाने की चीज़ें हैं, वो दूसरों को सुख देने में लग जाएंगी। प्रसन्नता और करुणा एक विलक्षण रस है। वह रस क्रिया पदार्थ से संबंध विच्छेद करके जीव को परमात्म स्वरूप नित्य रस के साथ अभिन्न कर देता है। कहने दो चीज़ें हैं, एक प्रसन्नता और एक करुणा।
कहने एक हर समय खुश रहो और हर समय तुम्हारे दिल में करुणा हो कि सबका दुख कैसे दूर हो। तो एक हर समय खुशी बनी रहे, हर समय आनंद बना रहे और हर समय करुणा बनी रहे कि सबका दुख कैसे दूर हो, मैं कैसे कैसे सबकी हेल्प करूं। कहने अगर ये दो बातें तुम्हारे अंदर हैं कि तुम हमेशा खुश रहते हो और हमेशा दूसरों का दुख दूर करने में लगे रहते हो, तो ये एक ऐसा विलक्षण रस है इसमें कि वो तुम्हें परमात्मा से मिला देता है। इन दो चीज़ों में अंतःकरण में संसार का महत्व तब तक उद्देश्य और रुचि का संघर्ष प्रायः मिटता नहीं। कह रहे हैं जब तक संसार का महत्व है, देखिए हमारे अंदर सबके अंदर होता तो यही संसार का महत्व। बहुत कम लोग होते हैं जिनके अंदर ना रुपये का, ना पैसे का, ना मान का, ना सम्मान का, ना कपड़ों का, ना खाने पीने का, किसी चीज़ का महत्व नहीं होता। तो कह रहे हैं जब आपके अंदर संसार का महत्व ही नहीं है तो महत्व है आपका अंतःकरण शुद्ध नहीं होगा। उद्देश्य और रुचि, कह रहे हैं उद्देश्य तो हमारा परमात्मा प्राप्ति है और रुचि क्या है? रुचि संसार है। तो भगवान में मन नहीं लगेगा। तो क्या करना पड़ेगा? उद्देश्य और रुचि अभिन्न हो जाने पर साधन स्वतः ही तेजी से होने लगेगा। कह रहे हैं उद्देश्य भी वही हो और रुचि भी वही है। अब रुचि तो हमारी संसार में है, कपड़ों में है, खाने पीने में है, घूमने में है, नेम फेम में है, हर चीज़ की रुचि है हम, और चाहते हम भगवान है। तो कह रहे हैं जब रुचि और उद्देश्य एक हो जाएगा तो आपका अंतःकरण शुद्ध हो जाएगा और आपको स्वतः ही परमात्मा की प्राप्ति हो जाएगी। अब रुचि और वो कैसे हो, उद्देश्य एक, बोले वो तब होगा जब, जैसे एग्जाम्पल दिया माँ का, जैसे माँ सबको खिला के खुश हो जाती है, सबको पहना के खुश हो जाती है, क्यों? क्योंकि उसका अपनापन है, मेरे बच्चे, मेरा परिवार। ऐसे ही हमारा जब सबके साथ अपनापन होगा, one one consciousness, feeling of sameness and oneness, we are all one. हमारे गुरु ने कहा अदर इज हेल, दूसरा देखना ही नर्क है, दूसरा है ही नहीं, दूसरा बना ही नहीं, दूसरा है ही नहीं। तो जब हमको ये फीलिंग आ जाएगी, वननेस की फीलिंग आ जाएगी, सेमनेस की फीलिंग आ जाएगी, एकत्व की फीलिंग आ जाएगी, अपनेपन की फीलिंग आ जाएगी, तो फिर हमारा रुचि भी वही हो जाएगी और उद्देश्य भी वही हो जाएगा।
और हमें दोनों एक परमात्मा के हो गए। उत्पन्न और नष्ट होने वाले का फल का किंचन मात्र भी ना चाहें तभी कर्मयोग होता है। कह रहे हैं जो फल उत्पन्न होता है और नष्ट होता है उसको नहीं चाहे, तो परमात्मा ना तो उत्पन्न होते ना नष्ट होते, वो तो है ही है। तो वो ही उद्देश्य हो सकते हैं और कुछ भी उद्देश्य नहीं हो सकता। तो परमात्मा नित्य रहते हैं, तो उत्पन्न नष्ट होने वाली वस्तु कर्मयोगी नहीं चाहता, क्योंकि उसकी चाहना ही परमात्मा प्राप्ति में बाधक है। एकमात्र परमात्मा ही उद्देश्य होने से कर्मयोगी योग युक्त हो जाता है और फिर वो योग युक्त ही योगारूढ़ कहा जाता है। कह रहे हैं जब हमारी केवल वन डिजायर, बोले परमात्मा जो है वो कोई चीज़ नहीं है जो वो वो करने से मिलेंगे। संसार की जितनी भी चीज़ें हैं वो करने से मिलती हैं। घर बनाना है तो करना पड़ेगा, हाँ, पैसा कमाना है तो करना पड़ेगा, नौकरी तो भी करनी पड़ेगी, हर काम करना पड़ता है। पर परमात्मा को के लिए कुछ करना पड़ता है, उनके लिए तीव्र इच्छा चाहिए। वो केवल तीव्र इच्छा से और कोई इच्छा ना रहे, मेरे तो गिरधर गोपाल दूसरों ना कोई। तीव्र इच्छा होने से वो मिल जाते हैं। कर्म योगी कर्म करते हुए भी कर्मों से नहीं बनता। कर्मों के बंधन में हेतु है कर्मों के प्रति ममता, कर्मों के फल की इच्छा, कर्म जन सुख की इच्छा तथा उसका भोग और कर्ता पने का अभिमान। क्या बाधा है? ममता, मेरापन, फल की इच्छा, कर्म जन सुख की इच्छा, उसका भोग और कर्ता अभिमान, यही बाधक है। बोले कर्म योगी कर्म करते हुए भी नहीं बनता, उसके सब कर्म अकर्म हो जाते हैं और केवल दूसरों के लिए कर्म करने से उसके कर्म कैसे हो जाते हैं? इंद्रियां गुण गुणों में बरत रही हैं, इंद्रियां गुण गुणों में बरत रही हैं। मतलब क्या? जैसे मक्खी आई तो हमने ऐसे कर दिया, मच्छर आया तो हमने ऐसे कर दिया, आंख ने देखा तो हम ये तो ना कहते मैंने देखा बार बार, तो आंख स्वतः देख रही है ना, हाथ स्वतः काम कर रहे हैं, पैर स्वतः चल रहे हैं, मुख स्वतः सब कर रहा है। तो ज्ञान ज्ञानी क्या कहता है कि मैं कुछ नहीं करता, इंद्रियां गुण गुणों में बरत रही हैं। बोले ऐसे ही कर्म योगी भी कहता है गुणा गुणेशु वर्तन्ते की तरह ही हो जाता है, वो भी इसी तरह हो जाता है कि सब कुछ ऑटोमेटिक क्रिया हो रही है, मैं कुछ नहीं कर रहा। जैसे हमारे शरीर में इतने सारे इनवॉलेंट्री एक्शंस चल रहे हैं, सांस ले रहे हैं, रेस्पिरेटरी सिस्टम है, डाइजेस्टिव सिस्टम है, सर्कुलेटरी सिस्टम है और एक्सक्रीटरी सिस्टम है, नर्वस सिस्टम है, कितनी सारे सिस्टम्स हैं, वो सब काम कर रहे हैं। अब हमने तो खाना खा लिया, वो पच रहा है या नहीं पच रहा है वो हमारी प्रॉब्लम थोड़ी ना है, वो तो भगवान की प्रॉब्लम है, भगवान की नहीं, वो तो पेट पेट में पहुंच के आप डाइजेस्ट भगवान करेंगे। तो कह रहे हैं सब सा, सारी क्रिया, मेन क्रिया तो सब अपने आप हो रही है, प्रकृति के द्वारा हो रही है, भगवान के द्वारा हो रही है, और हम तो बहुत थोड़ा कर रहे हैं हाथ पैरों से बस, उसका ही हम अहंकार करते हैं। दिल धड़का लोगे, खाना पचा लोगे, ब्रेन को चला लोगे, पॉटी नहीं हो रही पॉटी ज़बरदस्ती निकाल लोगे, यूरिन नहीं हो रही यूरिन का ज़बरदस्ती, बोले आदमी इतना अहंकार करता है, दो दिन यूरिन ना हो हालत ख़राब हो जाएगी, दो दिन क्या एक दिन ना हो हालत ख़राब हो जाएगी। तो ज्ञानी कहता है गुण गुणों में बरत रहे हैं, मैं कुछ नहीं करता। तो कह रहे हैं सांख्य योगी तो जड़ता का त्याग करके परमात्मा को प्राप्त करता है, और आ, जो कर्म योगी है वो क्रियाओं को अपना नहीं मानता और संसार की किसी भी चीज़ को अपना नहीं मानता और दूसरों को सुख पहुंचाने में लग जाता है। है ना, जैसे बताया कि सूर्य जल रहा है, क्यों? क्योंकि सबको उसको हीट एंड लाइट देनी है, फिर उससे वर्षा होती है, फिर वर्षा भी नहीं अपने पास रखती पानी, वो उसको दे देते, सब दे रहे हैं। ऐसे ही हम भी जब अपने अपने पास रख लेते हैं तो हम भोगी हो जाते हैं। थम गया पानी तो जम गई काई, बहती नदियाँ ही साफ कहलाई। तो भोग मतलब संग्रह करने वाला, भोग भोगने वाला कर्मयोगी कभी नहीं हो सकता। तो आजकल क्या हो रहा है पूरी पूरी दुनिया में देखिए, हर आदमी जोड़ने में लगा हुआ है, हर आदमी संग्रह करने में लगा हुआ है, दूसरे का दुख तो किसी को समझ में ही नहीं आता। तो गुरु कहते हैं दुआओं में वो ताकत है, इसलिए दुआएं कमाओ, सबके हित के लिए जियो, नहीं तो ये जीवन ऐसे ही बीत जाता है। और ये जन्म हमें बताया कि ज्ञान योग और भक्ति योग का तो काफ़ी प्रचार है, पर कर्म योग का प्रचार कम। और कर्म योग भी परमात्मा प्राप्ति का काफ़ी कुछ स्वतंत्र साधन है। ये तो कर्म योग फिर भगवान में मन लगा देता है, भक्ति भक्ति में लग जाता है। भक्ति और कर्म योग से दोनों, जब वो इतना निष्काम भाव से सेवा करता है तो उसका भगवान से ऑटोमेटिकली प्रेम हो जाता है। तो गुरु भगवान के अनंत अनंत शुक्राने हैं।